पुल्टिन में सबसे पहले बात करते हैं कोरोना अपडेट की कोरोना के मामले को लेकर देश भर में हाहाकार मचा हुआ है कहीं संपून लॉकडाउन लगाया गया है तो कहीं नाइट कर्फ्यू लगा कर कोरोना को रोखने की कोशिश की जा रही है कुछ ऐसा ही मंजर उत्तरप्रदेश का भी हो गया है जहां कोरोना के मामले दोगुने रफ्तार से बढ़ रहे हैं और एक के बाद एक जिले में नाइट कर्फ्यू लगाया जा रहा है सून्सान सड़के घरों में क्या दिंसान देश भर में पिछले कुछ समय तक पसरा ये खौपनाक मंजर आप भूले तो नहीं है भूलना भी नहीं चाहिए कोरोना ने जिस तरह पिछले साल तांडव मचाया वो सीख थी वो सीख थी प्रकृती की मनुश्य को कि नियमों में नहीं रहे तो नियमों में बांद कर घरों में कैद कर दिये जाओगे लेकिन एक बार फिर आदम साथ अपनी मनमाना ज़त पर है और उसका नतीजा कोरोना ने सारे रिकौर्ड तोड़ते हुए पूरे देश में तबाही मचा रखी है महराश्य के बाद अगर किसी राज्य में कोरोना के मामले सबसे ज़ादा है तो वो है उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में बीते 24 घंटे में कोरोना के 6000 से भी ज़ादा मामले सामने आए है जिसको लेकर कई जिलों में नाइट कर्फ्यू का फर्मान जारी कर दिया गया है लखनाओ वाराणसी में राथ 9 से सुबा 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू प्रयागराज में राथ 10 बजे से सुबा 8 बजे तक नाइट कर्फ्यू कानपूर में रात नौ बजे से सुबा पांच बजे तक नाइट कर्फ्यू नौईडा में नौ बजे से सुबा छे बजे तक नाइट कर्फ्यू उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने नाइट कर्फ्यू लगाने की जिम्मेदारी जिले के कलेक्टरों के हाथ में सौपी है लेकिन सवाल है कि क्या रात में कर्फ्यू लगा देने भर से कोरोना को लॉक किया जा सकता है लोगों के मास्क ना पहनने की लापरवाही की वज़ा से कुरोना अपना विक्राल भूप दिखा रहा है बाजारों में बिना मास्क के लोग सामान खरीद में पहुच रहे हैं एक दूसरे के काफी पास खड़े होकर बात करते नजर आते हैं तमाम जगहों पर कुरोना से बचाओ की सभी विवस्थाएं ध्वस्त हैं चप्पे चप्पे पर लोगों की लापरवाही देखी जा सकती है इन तमाम तस्वीरों से इतना तुत्त है है कि अगर हम इंसानों ने मास्क अप नहीं किया तो लॉकडाउन जरूर होगा ब्यूरो रिपॉर्ट जन्ता टीवी तरमुक्यमंद्री योगी आदित्थनाथ के निर्देश पर गुरुवाराच से प्रदेश के छे शहरों में नाइट कर्फ्यू की विवस्था लागू होने के बाद भी प्रदेश में नए संक्रमित के सामने आने का सिलसिला बन थम नहीं रहा है बलकि रोज नए रिकॉर्ड बन रहे हैं बीते 24 घंटे में रिकॉर्ड संख्या में 8,490 नए संक्रमित सामने आने के बाद से प्रदेश के लोगों के चिंता बढ़ी हुई है लखनव में 2379 नए संक्रमित में रहे हैं जबकि बीते 24 घंटे में कोरोना संक्रमित से 49 लोगों ने दम दोड़ दिया है तदेशपर में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच उत्तरप्रदेश के स्वास्त मंतरी जय प्रताप सिंग ने कहा कि लोगों की लापरवाहि के चलते कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं राजसरकार इसके लिए सक्त है वहीं उन्होंने कहा कि contact tracing के जरिये ही कोरोना संक्रमन पर लगाम लगाई जा सकती है जो केसे हमारे पास आ रहे हैं बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं यह सेकंड वेव के अंतरगर देश में कि इन्फेक्शिस जाते होंगे और इसमें इन्फेक्शन होने के गांट में इसमें वाइरल लोड फड़ा हलका कम रहता है परन्तु यह भी बात है कि जो बुझूर लोग के अंदर या जो उस तरह के कोमविट वले वेक्ति हैं जिनको यह लग जा रहा है तो थोड़ा उनके लिए खत्रा है तो इसके लिए जो ठोड़ी बहुत लापरवई हुई है पिछले कई महीनों से जो बार-बार प्रशासन के तरफ से सरकार के तरफ से के इन सरकार के तरफ से की मास्क पहनना जरूरी दोगश रखना जरूरी हैंड वशिंग यह सारी चीजे आम जनता लगबग भूल चुकी है जिसके कारण से जो सेकेंड वेव आई है यह बहुत तेजी से बढ़ रहा है और इसके लिए हमने जितने भी हमारे डी नोटिफाय हो चुके थे हॉस्पिरल उनको फिर नोटिफाय कर दिया टेस्टिंग क क्याini कि बढ़ा दिी बेट की वश्ता है थे बैट की वश्ता भी हम उतने लेवल तक ले जारह है जहा मारा पहले भी था और जहांजा हमारे मेडिकल उन्स्रेकश आइए जहां हमारे वी बढ़ा द क defines clubने जो में जो कम कर दिया ता उनको पूर उन्द जगह पर उन्से जग और प्रबंदे ने वो साथ साथ में अमलोग करते जा रहे हैं आप दीपार्टी के नेता संजेश सिंग ने यूपी में बढ़ते कोरोना केसिस को लेकर यूगी सरकार पर तंज कसा और इस दोरान क्या कोछ नहीं ने कहा आपको सुनाते हैं प्रदेश में कोरोना की महामारी ने हयावा रूप ले लिया है और हालत ये हो गई आदितनाजी के राज में कि ना तो अस्पतालों में बेड़ मिल रहा है ना समसानों पर लासे जणाने का इंतजाम है ये दोनों दुखदाई तस्वीरे है एक तरफ अस्पतालों में मरीज तरप रहे हैं दम तोड़ दे रहे हैं उनका इलाज नहीं हो पा रहा है और दूसरी तरफ जब उनका दुखी परिवार फिरुथ होकर अपने घर वाले की लास लेके समसान पहुंसता है तो वहाँ उसको लाइन लगा आदितनाजी आपको तीन सो पचीस सीटे दी है उत्तर प्रदेश की जंता ने तीन सो पचीस इसका ये मतलब नहीं कि आप उत्तर प्रदेश की जंता को मरने के लिए छोड़के चुनाव पचार में घुमें कैसा संबेदन ही मुख्यमंत्री वहो सकता है कैसा नाकारा और घृदई मुख्यमंत्री वहो सकता है जो अपने प्रदेश की जंता को मरने की हालत में छोड़कर अपने पार्टी के चुनाव परचार की चुनता करता पर मुख्यमंत्री अवैट लाइसेंस शास्त्र के मामले में जिले के CGM कोट में नियाधी श्विनोज शर्मा के समक्षाद वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जवाद्यम से पेश हुआ और जवरान दौन मुख्यमंत्री में मुख्यमंत्री के मिलने की सुविधा देने के आदेश दिये है माफिया मुख्यमंत्री के सोशल मीडिया पर एक तस्वीर इसमीच वाइरल हो रही जिसमें को पंजाब के रोपर जेल से उत्तरप्रदेश के बांदा जेल से ले जाते बक्त मुख्यम से नीचे उरतरते हुए नजर आ रहा है इस तस्वीर को लेकर कई तरह के सवाल भी खड़े हो रहे हैं दरसल एक वीडियो है और सवाल यह है कि पंजाब कोट में वीलचेयर पर पहुंचा मुखतार इस वीडियो में अपने पैरों पर थाने में पैदल जाते हुए नजर आ रहा है ये कानपुर के 60 थाने की बताई ज करने के माबले में मुखतार इंसारी से पूछताच होगी 12 पोलिस की टीम बांदा सवाखी जाएकAR माफिया डौन न मुखतार इंसारी से पूछताच पी करेगी बतादे कि कही पुराने वीडियो और फोटोस में मुखतार अंसारी के औरसे इस ambulance के प्रयोग किया जाने का तथ्य भी सामने आया है जिसको लेकर मुक्तार अंसारी से पूचताच की जाएगी दरुतर प्रदेश के मउजनपत से बाहुबली विधायक मुक्तार अंसारी को पंजाब की रोपर जेल में जितनी भी बिमारियां हुई थी यूपी पहुचते ही वो सब ठीक हो गई है यानि बांदा लाए जाने के बाद की गई उसकी मेडिकल चांच में उसकी सभी बिमारियां ठीक पाई गई है जिसके बाद पंजाब में बनाए गई गई मेडिकल रिपोर्ट पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं जौनपुर में आगामी 15 अपरेल को होने वाले हैं त्री इस्तरीय पंचाय चुनाव और आगामी महीने में ही पढ़ने वाले त्योहारों को देखते हुए पुलिस प्रशासन की ओड़ से जले में पुलिस फोर्स को सक्रिय तो कर दिया गया है बाहर से आई फोर्स के साथ आज अपर पुलिस अधीक्षक शेहर के नित्रत में नगर के कई मार्गों पर फ्लैगमार्च भी किया गया तो उसके खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी काशी विश्वनात मंदिर ग्यान व्यापी परिसर विवाद मामले में अदालत ने बड़ा फैसला सुनाते हुए कहा है कि ग्यान व्यापी परिसर का पुरातात्विक सर्वेक्षन होगा इसके लिए अदालत ने केंदर और उत्तरप्रदेश सरकार को पत्र जारी कर पुरातत्व विभाग की पांच सदस्य टीम बना कर पूरे परिसर के पुरातात्विक सर्वेक्षन करने का आदेश दिया है कोट ने अपने आदेश में केंदर और राजसरकारों से कहा है कि दोनों ही सरकारें पुरातात्विक सर्वेक्षन का खर्च उठाएंगी सिविल जज्ज सीनियर डिविजन फास्ट्रेक कोट आशुतोष तिवारी की अदालत ने ये फैसला सुनाया है अब इस मामले को भी अयोध्या मामले की तरह ही एसाइब मंदिर पक्ष के दावे की सच्चाई को परखा जाएगा वारानसी न्यायाले के द्वारा स्रीकाशी ग्यानवापी मश्जित के मुकदमे में जो बाबा विश्वनात का स्थान है आदि विश्वस्वर महादेव जिनने अल्मुक्त और बाबा विश्वरात कहते हैं इस संदर्ग में कोर्ट के द्वारा कि इसका एक सर्वे हो कि इसका स्वरूप क्या है कौन सा धार्मिन स्वरूप है कि AASI के द्वारा सर्वय करने का और इसका बेर राज्य सरकार के द्वारा उठाया जाए ऐसा आज एक आधेश पाइच होगा है इस आधेश का अखिल भार्तिय सम्चमीती स्वागत करती है और यह विश्वास करती है कि आने वाले दिनों में कासिर शुरांत और स्रक्ष नहीं भूमी मत्वरा के मुक्ति का मार अवस्य प्रकट होगा हुत्रपदेश के बिजनौर के एक गाउं बख्षी वाला में आतिश बाजी बनाने वाले एक मकान में अचानक आग लग गई जिसमें जुलसकर पांच लोगों की मौत हो गई और चार लोग घायल हो गए इस घटना के बाद से प्रशासर में हरकम मचा हुआ है पुलिस ने मकान के मालिक यूसुफ को गिरफ्तार कर लिया है अदाने की बक्षी वाला की एहमत नगर कॉलनी में एक मकान के भीतर आतिश बाजी बनाने का काम चल रहा था और इसमें घर के अंदर नौ लोग काम कर रहे थे पटाके बनाते समय अचानक उठी एक चिंगारी के बाद मकान में भैंकर आग लग गई पता जा रहे कि वहां पर रखा बारूद और केमिकल इसके बाद जलने लगा पांच लोगों की इसमें जल कर मौत हो गई कि यहां केमिकल रखा हुआ है तो जैतने के प्रतीत होता है किस पटाथे की सामगरी थी अचानक उसमें आग लग जया पांच लोग भिलस गए और उनकी मौक्यों पर दर्दनाथ और दुखन मुश्यू ही जो ठेशेदार था जो इसको संचावन करता था यूसुफ इसकी कि रफ्तारी की जा चुकी है डेड़ वाड़ी को मौक्टे से मुर्चरी के लिए पंचात रामा के लिए हैं आगरा जेल से इलाज के लिए दिल्ली रेफर किये गए कैदी धर्मेंद्र और धन्नों की मौत के मामले में जमकर बवाल हुआ है बता दें कि प्रशासन की तमाम कोशिशों के बाद भी धन्नों का दाहा संसकार नहीं होने दिया गया मृतक की परिजनों कारोप है कि धन्नों की पुलिस प्रतारना के चलते ही मौत ही है तो वहीं मृत की मौत को लेकर गाओं में काफी आक्रोश है मामले को बढ़ता देख स्पी मुनिराज ने जाच का भर वहाँ को सा दिला कि अ मृतावार, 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 मृतावार. कि अज़ बने दाधिके वे तॉर्चहर दे कराया गया तो कि अबल गया यसान हे तिह उनको अभड़काया ते रही बहर ह्या practicing उसकी मौत से पहले उसने जिन लोगों के नाम बयान दिया है, जिन लोगों के नाम खुलासे किये हैं, हमारी मांग है उन लोगों के खिलाब कानूनिक दारवाई होना चाहिए, तीमसोतों का मुकदमा लिखा जाना चाहिए, पीडित परवार को न्याय मिलना चाहिए, उनको परिवार के वेक्ति को सरकारी नौकरी मिलने चाहिए हम लोगों की यह मांग है वीडियोग्रफिक सब पोस्टमाट होगा है और आज उसके देट बारी जनपत आकरे में आई हैं वहाँ परिवार जनका कुछ आरूप है इसकी करना करम को पोरा उनका जांस करने के लिए है और उसके उलोग कुछ लोग उसका तर है हमने जाएंट जिनकोरी के भी कमिटी अगर अधियक्ष कुवर्टौकीर ने कांग्रिस आलाकमान और कारीकरताओं को खून से माफी नामा लिखा है दरहसल कुछ दिनों पहले कुवर्टौकीर ने आलाकमान के अपशब्दों का इस्तवाल गया था हालाकमान के खिलाफ और जिसके बाद उन्हें अध्यक्षपत से निश्कासित भी कर दिया गया था बदा दें कि कौर तौकीर का सूशल मीडिया पर अभधर भाशा का वीडियो तीजी से बाइरल हुआ था और उसके बाद उन्होंने इस तरह से एक माफी नामा लिखा है अपने ही खून से काफी पहले जिसमें मैंने श्रीमती इंद्रा गांधी जी और गांधी परिवार के बारे में कुछ अब शब्द बोले हैं जो कि मेरी नासंजी थी मेरी नादानी थी आज मैं उस पार्टी से जुडावा हूं उस विचारदारा से जुडावा हूं और मुझे खुद इस चीज से माफी मांगी है तमाम भारतवाजियों से तमाम कॉंग्रेसियों से तमाम फ्रेंटलों के अध्यक्ष तुसी के साथ फिलाल इस बुलिटन में इतना है लेकिन खबरे और अब्डेट्स का सिलसिला लगातार जारी रहेगा नमस्कार